पाकिस्तान के पंजाब प्रांत की असेंबली में जबर्दस भंगावा हुआ असेंबली के डेपिटी स्पीकर पर पी टी आई यानिकी अमरान खान की पाटी और पी एमल क्यू के विधायकों ने हमला कर दिया तस्वीरे देखिए तस्वीरे देखिए पंजाब का पंजाब की असेंबली ये पंजाब की विधान सबा है ये पाकिस्तान का पंजाब प्रांत है वहां की असेंबली जहां पर जबर्दस भंगामा हो रहा है नेताओं के बीच मारपीट हो रही है यहां तक की जो डेपरी स्पीकर है उन पर हमला कर दिया जाता है मार्शल्स वहां पर आ जाते हैं डिप्टी स्पीकर को बचाने की कोशिश की जाती है किस तरह से डिप्टी स्पीकर पर मानो नेता तूट पड़े हैं उन पर अमला किया जा रहा है ये एहरान कर देने वाली तस्वीरे हैं और विधान सभा में नेताओं के 20 मारपीर हो रही है पाकिस्तान के पंजाब प्रांथ की असेंबली वहां के विधान सभा की ये तस्वीर है ये वही पंजाब प्रांथ है जहां पर अपसे कुछ दिनों पहले तक शावाज शरीफ यहां के बुक्यों मंत्री हुआ करते थे जो अब पाकिस्तान के प्रधान मंत्री हैं ये वही पंजाब प्रांथ है पाकिस्तान का और वहां की असेंबली का हाल आप देख रहे हैं नेता एक दूसरे से भिड़ गए हैं डिप्टी स्पीकर पर हमला हो रहा है और इसमें इमरान खान की पार्टी पी टी आई के नेता भी शामिल है इसके अलावा एक और राजनीतिक दल पाकिस्तान का पीमल क्यूँ उसके नेता भी शामिल है दो तस्वीरें आपके सामने हाल देखिए पाकिस्तान के पंजाब प्रांथ के असेंबली का पाकिस्तान में हाली में सत्ता परिवर्थन हुआ है अमरान खान की पार्टी पाकिस्तान तहरी के इनसाफ पीटी आई की सत्ता चली गई अमरान खान की कुरसी चली गई और पीमल एन के श्राबाज श्रीफ बन गए है पाकिस्तान के नए प्रधान मंत्री और उनका साथ दे रहे हैं PPP यानि के बिलावल भुटो की पार्टी विपक्ष एक साथ आगया है पीटी आई के खलाफ लेकिन पंजाब की असेंबली में क्या हो रहा है ये तस्वीरे हैरान करने वाली है डिप्टी स्पीकर पर हमला हो गया मार्शल आगया उन्हें बचाने के लिए नेताओं क